मैं हूँ आपके साथ आयुश्मो और आपने लॉगिन किया है फिल्मी बीट अरजुन रामपाल की पतनी महर जेसिया उन चुनिंदा लड़कियों में शामिल है जिने भारत में सुपर मॉडल का खिताब मिला है इसके बावजूद लोग उन्हें एक सक्सेस्फुल मॉडल के तौर पर कम और अरजुन रामपाल की पतनी के रूप में जादा जानते हैं महर ने कभी बॉलिवुट में कदम नहीं रखा लेकिन मॉडलिंग की दुनिया में उन्होंने खूब नाम कमाया है महर मिस इंडिया भी रह चुकी है और फेमिना मिस इंडिया बनने के बाद ही महर ने मॉडलिंग करना शुरू किया महर ने 18 की उम्र से ही मॉडलिंग करनी शुरू कर दी थी महर कुछी सालों में मॉडलिंग इंडस्ट्री की सेंसेशन बन गई वो लगभख सभी बड़े ब्रांड्स जैसे लाक में नीविया, बॉंबे डाइंग, पामो लिव और विमल का चेहरा थी 24 साल की उम्र में महर की पास ऐसा मौका आया जो उनकी जिंदगी बदल सकता था लेकिन महर ने वो मौका छोड़ दिया महर अपने करियर के पीक पर थी जब उन्हें इंटरनाशनल मेकप ब्रांड लैंकम का चेहरा बनने का मौका मिला उस वक्ते इसाबेला रॉजले नी इसका चेहरा थी मगर महर ने ये ओफर ठुकरा दिया क्योंकि वो अपने घर को बहुत मिस कर रही थी अगर महर ये ओफर अपना लेती तो वो आज इंटरनाशनल मौडलिंग का जाना माना नाम होती इसके कुछ सालों बाद ही महर ने मौडलिंग की दुनिया छोड़ अपनी ग्रिहस्ती बसा ली महर ने मौडलिंग में तब पहचान बना रहे अरजुन रामपाल से शादी की इतना इनी अरजुन से शादी करने के बाद महर के समुदाई ने उन्हें बे दखल कर दिया था महर पारसी परिवार से तालुक रखती हैं लेकिन अरजुन हिंदू थे महर और अरजुन की मौलाकात मौडलिंग के वक्त ही हुई थी महर को देखते ही अरजुन उन पर मर मिटे थे दोनों की शादी को 20 साल हो चुके हैं और उनकी दो बेटिया है खेर महर आज मौडलिंग से दूर भले हैं लेकिन उनके अंदर मौडलिंग आज भी जिन्दा है महर ने शादी के बाद मौडलिंग एजेंसी खोली लेकिन उसमें उने ज़्यादा सफलता नहीं मिली इसके बाद महर ने अपने पती के साथ production company भी खोली लेकिन उनकी पहली फिल्म ICU box office पर flop साबित हुई अज महर कई fashion shows choreograph करती है और पती का business में भी help करती है उनकी परिवार में परेशानिया तब भढ़ने लगी जब अरजुन और सुजेन खान की बीच नजदी क्या भढ़ने लगी रितिक से डिवोर्स के बाद सुजेन अरजुन के बेहत करीब आ गई थी इसके कारें कभी अच्छी दोस्त रही महर और सुजेन भी सब के सामने एक पार्टी में लड़ बैठी फिलहाल इस वीडियो में अतना ही टेलिविशन और बॉलिवुद की तमाम बड़ी खबरों को जानने के लिए देखते रहें फिल्मी बीट